हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे ब्लाउज़ का back neck design. तो देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को हम बैक ओपन में बना रहे हैं। आप चाहें तो फ्रंट ओपन के साथ भी इसे बना सकते हैं। पीछे के पल्ले को आपको डीप नेक के हिसाब से, अपने साइज़ के हिसाब से कट करना है। यहाँ पे शोल्डर हम लिए हैं, देखिए छः इंच में दो सूता कम और यहाँ पे साढ़े नौ इंच इसका चेस्ट का चौथाई भाग, अड़तीस साइज़ चेस्ट का ब्लाउज है। और यहाँ पे छः इंच आर्म होल लिए हैं और ब्लाउज का लंबाई पंद्रह इंच में लिए हैं क्योंकि चौदह इंच में इसको हमको तैयार करना है। शोल्डर इसका थोड़ा सा पतला रहेगा तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ढाई इंच चौड़ा हम शोल्डर पहले छांट लेंगे यहाँ पे ढाई इंच चौड़ाई में। बाकी जो तीन इंच दो सूता बच रहा है ना, वो हम टोटल गले का चौड़ाई ले लेंगे, तीन इंच गले का चौड़ाई ले लेंगे। यहाँ पे गला का लंबाई बारह इंच में ले रहे हैं, नीचे से गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच ले लेंगे। और यहाँ पे देखिए दोनों को मिलाते हुए एक सीधी लाइन बनाएँगे। अगर आप फ्रंट ओपन बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई को आधा इंच कम कर लीजिएगा, ढाई इंच ऊपर से गला का चौड़ाई लीजिएगा और तीन इंच नीचे से। कॉर्नर से यहाँ पर देखिए तीन इंच पर एक लाइन बनाएँगे और यहाँ से गले की चौड़ाई ना चार इंच में दो सूता कम है क्योंकि बैक ओपन है, हुकाई पट्टी में भी जाएगा कपड़ा। तो देखिए इस तरह से पान गले का सेफ दे देंगे पीछे के साइड। यहाँ पे हल्की हाथों से मार्किंग करेंगे, हाफ़ इंच इसके अंदर के साइड जो लाइन बनाए हैं ना उसके आधा इंच अंदर के साइड करते हुए ऊपर के साइड सेफ देंगे और नीचे के साइड बाहर के साइड करते हुए। तब देख सकते हैं इस तरह से सेफ देंगे। इसका पैटर्न आप देख सकते हैं। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं है तो आप गले को कट करके नॉर्मली बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे गले के ऊपर पेपर पेस्टिंग यूज करूँगी। तो यहाँ पे देखिए गला का जो नीचे का मार्किंग है बिल्कुल उसके बराबर से मार्क कर लेंगे, या फिर गले को पहले आप कट कर लें और उसी को रख के पेपर पेस्टिंग के ऊपर कट कर लें। तो यहाँ पे अंदर का जो मार्किंग है उसको हम डार्क कर लिए हैं यहाँ पे। और मार्किंग कंप्लीट करने के बाद से इसको बीचों बीच में भी एक लाइन बना लेंगे ताकि हमें फोल्ड करने में आसानी हो पेपर पेस्टिंग। अब यहाँ से ना कट कर लेंगे इसको। तो जिस तरह से हमारी मार्किंग है बिल्कुल इसी मार्किंग के ऊपर हम कट करेंगे। और कट करने के बाद से ना बाहर के साइड एक इंच पेपर पेस्टिंग छोड़ते हुए कट कर लेंगे। अब देखिए आपको क्या क्या करना है, अस्तर के ऊपर भी गले को कट कर लेना है। कट करने के बाद से ना अस्तर के ऊपर चिपका लेंगे यहाँ पे पेपर पेस्टिंग को। और इस चीज़ को आपको तभी करना है जब आपका जो मेन कपड़ा है वो थोड़ा सा मोटा हो। अगर पतला कपड़ा है तो आपको नहीं इस तरह से करना है, नहीं तो फिर आपका जो पेपर पेस्टिंग है ना एकदम क्लियरली दिखने लगेगा ऊपर की साइड। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जो आपका मेन कपड़ा है मोटे कपड़े के साथ ही इस तरीके को आपको करना है। यहाँ पे देखिए मेन कपड़े को सीधे साइड से फैला के रखेंगे और मेन कपड़े के सीधे साइड यहाँ पे अस्तर वाले पार्ट को रखेंगे। और आप देख सकते हैं किस तरह से मैं अस्तर वाले पार्ट को रख रही हूँ। पेपर पेस्टिंग वाला जो पार्ट है अस्तर का ऊपर की साइड है और जो कपड़ा वाला साइड है वो नीचे के साइड है। तो इस तरह से आपको मेन कपड़े के सीधे साइड मिला के रखना है और पूरे गले के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। बस एक चाप कपड़ा सिलाई मार्जिन में दबाते हुए। गले के ऊपर सिलाई लगाने के बाद से ना अंदर का जो भी कपड़ा है उसको चारों तरफ़ से छांट करके क्लीन कर लेंगे। यहाँ पे देखिए अंदर का जो कपड़ा है उसको कट करेंगे और यहाँ पे कॉर्नर पर ना एकदम फिनिशिंग के साथ कट लगाएँगे। बाकी साइड में भी छोटा छोटा कट लगा देंगे ताकि अच्छे से गला फोल्ड हो जाए। चारों तरफ़ यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कट लगाने के बाद से ना अब अस्तर को बाहर की साइड पलटेंगे और यहाँ पे अस्तर के ऊपर हम सिलाई लगाएँगे। ये जो हम सिलाई लगा रहे हैं ना तो जो मार्जिन है वो अस्तर के साइड ही है और फिर अस्तर के ऊपर भी सिलाई लगा रहे हैं। यहाँ पे देखिए लास्ट तक हम सिलाई लगा लिए हैं और अब फाइनली गले को उल्टे साइड फोल्ड कर लेंगे। देखिए अस्तर हमारा उल्टे साइड सेट हो गया और अब गले के सीधे साइड से फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे एकदम कॉर्नर पर इस सिलाई को हम लगा रहे हैं। दोनों साइड का गला सेट करने के बाद से अब हम देखिए इसके पूरे किनारे पर सिलाई लगा करके इसको सेट करेंगे। अच्छे से हाथ से आपको फिनिशिंग देना है, उसके बाद से आपको मेन कपड़ा और अस्तर को आपस में ज्वाइंट करना है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, लास्ट तक हम सिलाई लगा लिए हैं और अब अस्तर के बाहर जो भी कपड़ा आपको दिख रहा है ना, मेन कपड़े में का एक्स्ट्रा पार्ट, उसको आपको चारों तरफ़ से छांट करके क्लीन कर लेना है। छांटने के बाद से ना, अब यहाँ पे देखिए इसको डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करके यहाँ पे बीचों बीच से इसको कट कर लेंगे। अगर आप फ्रंट ओपन बना रहे हैं तो बीच से इसको ना कट करें, लेकिन मैं यहाँ पे पीछे उकाई पट्टी वाला बैक ओपन ब्लाउज बना रही हूँ तो बीच से कट करेंगे। और गले पर पाइपिंग बनाने के लिए ना यहाँ पे एक इंच दो सूता उरेबी कपड़ा लिए हैं और एक साइड किनारे से फोल्ड कर लेंगे।
देखिए, एक साइड से पट्टी को फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे देखिए पट्टी का सीधा साइड और गला का सीधा साइड दोनों को मिला के रखेंगे और यहाँ पे उल्टे साइड से सिलाई लगाएँगे, इसलिए कि जो पाइपिंग वाली पट्टी है उसको एक सूता आपको बाहर के साइड निकालना है और जो ऊपर वाला कपड़ा है गला का उस पर हम पेपर पेस्टिंग यूज़ किए काफ़ी मोटा हो गया, उसमें से बस आपको एक सूता ही पकड़ना है, एकदम आपकी सुई के पकड़ में आ जाए उतना कम कपड़ा लेना है गले वाले कपड़े में से, तभी आपकी पाइपिंग एकदम एक बराबर होगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, नहीं तो फिर पाइपिंग मोटी हो जाएगी। बिल्कुल ज़्यादा कपड़ा आपको गले में से नहीं लेना है। यहाँ पे देखिए पूरे गले पर पाइपिंग बना लिए हैं और आप देख सकते हैं पाइपिंग की फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आई है। इस तरीके से पाइपिंग बनाने से जैसे डोरे वाला पाइपिंग होता है बिल्कुल उसी तरह से बना है। अब यहाँ पे ना पोटली लगाने के लिए कपड़ा का कतरन बनाएँगे छोटा-छोटा और ढाई इंच लंबाई चौड़ाई में चार कोर कपड़ा लिए हैं। इस कतरन को आपको अच्छे से गोलाई देना है, कपड़े के उल्टे साइड यहाँ पे रख लेंगे गोलाई देने के बाद से और चारों तरफ से उंगली से दबाते हुए खींचते हुए यहाँ पे पोटली में गोलाई दे देंगे। अब यहाँ से आपको सेम कलर का धागा लेना है और सेम कलर के धागे से इसको अच्छे से बांध लेना है। यहाँ से एक्स्ट्रे धागे को कट करेंगे और बाकी इसी तरह से पांच पोटली तैयार कर लेंगे। आपका हुकाई का पट्टी का लंबाई जितना उस हिसाब से ले लीजिएगा। अब एक चाप इसके ऊपर चढ़ाते हुए पोटली को स्टिच करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं कितना इसके ऊपर चढ़ा के इसको सेट कर रही हूँ और आधा आधा इंच का आपको गैपिंग देना है बीच में, आधा इंच से भी थोड़ा कम का ही गैपिंग देना है। यहाँ पे पोटली को सीधे साइड रख के स्टिच कर रहे हैं। अब इसको उल्टा करके एक्स्ट्रे पार्ट को छांट लेंगे और फिर इसके ऊपर से कॉटन की सीधी पट्टी डबल फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ पे पोटली का जहाँ तक गोलाई वाला पार्ट है वहाँ तक स्टिच करेंगे। देखिए आराम आराम से आपको सिलना है यहाँ पे। बस सिलने के बाद से ना पोटली का गोलाई वाला पार्ट देखिए, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। बाहर के साइड करके यहाँ पे पट्टी के ऊपर सिलाई लगाएंगे और इसको देखिए यहाँ पे अंदर के साइड इसको फोल्ड कर लेंगे, क्लीन कर लेंगे चारों तरफ से। और अब इस पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करके यहाँ पे एक इंच की दूरी पर सिलाई लगा लेंगे, बड़ी वाली सिलाई। और जो आधा इंच ऊपर गले के साइड एक्स्ट्रा पट्टी लिए थे उस पट्टी को आपको अंदर के साइड फोल्ड कर लेना है। एक साइड की पट्टी अटैच हो गई। अब दूसरे साइड की जो मेन कपड़े की पट्टी होती है, देखिए अस्तर और मेन कपड़ा हम सेट करके रखे हैं। इस पट्टी को उल्टे साइड से सिलेंगे और सीधे साइड पलट लेंगे। इस तरह से देखिए यहाँ पे डबल फोल्ड इसको करेंगे। ऊपर की साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के पट्टी को सिलेंगे और इसको फोल्ड करके सेट कर लेंगे।
अब यहाँ से डबल फोल्ड करके इस पट्टी को बाहर के साइड बढ़ा के सेट करते हैं तो उस तरह से हम कर लेंगे। एक दूसरे के ऊपर रख के चेक करेंगे और बराबर होने के बाद से ना पीछे के साइड में टक्स लगा लेंगे और टक्स लगाने के बाद से नीचे की साइड कमर पट्टी ज्वाइंट करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कमर पट्टी नीचे की साइड ज्वाइंट कर रही हूँ, बिल्कुल उसी तरह से आपको भी कर लेना है। अब आधा इंच जो एक्स्ट्रा रखे थे पट्टी उसको फोल्ड करके सेट कर लेंगे। एक साइड का जैसे तैयार किए हैं, बिल्कुल उसी तरह से दूसरे साइड भी टक्स लगा लेंगे और कमर पट्टी ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पीछे का पल्ला तैयार हो गया है। अब हम इसमें लटकन बनाएँगे ब्लाउज के मैचिंग के हिसाब से। तो यहाँ पे पाँच इंच लंबाई चौड़ाई में चारकोर कपड़ा ले लेंगे कंट्रास्ट कलर में। और यहाँ पे देखिए कॉटन में गोलाई देते हुए थोड़ा सा ज़्यादा कॉटन लेंगे, रुई लेंगे और कपड़े के उल्टे साइड इसको रखेंगे और अच्छे से हाथ से दबाते हुए एकदम गोलाई का शेप देंगे। इसका साइज आप देख रहे हैं किस तरह से हम लिए, बिल्कुल इसके हिसाब से आपको भी ले लेना है। और यहाँ भी आपको सेम कलर का धागा यूज करना है, उससे दो तीन बार रिपीट कर लेना है। और रिपीट करने के बाद से ना यहाँ पे हाफ इंच छोड़ते हुए कट कर लेंगे। आधा इंच आपको छोड़ना है, जो आधा इंच आप कपड़ा छोड़े उसके अंदर यहाँ पे डोरी को डालेंगे। आप चाहे तो रेडीमेड डोरी लें या फिर हाथ से भी डोरी बना सकते हैं। अब यहाँ से फिर से धागा लपेट लेंगे अच्छे से और इसको थोड़ा सा सुई से स्टिच कर लेंगे। देखिए यहाँ पे पोटली वाला पार्ट तैयार हो गया है और साढ़े चार इंच इसका लंबाई है और इसका ऊंचाई है ढाई इंच। मैं गोल सर्कल कट की थी, एक साइड का लटकन पहले ही रेडी कर लिया। अब गोल सर्कल कट कर लो साढ़े चार इंच गोलाई में और उसको दो भाग में बांट के दोनों साइड का लटकन आपका हो जाएगा। मेन कपड़े के सीधे साइड इसको रख के स्टिच करेंगे, नीचे के साइड पूरे राउंड में छोटा छोटा कट लगाएँगे। कट लगाने के बाद से इसको पलट के यहाँ से सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद से इसके ऊपर प्रेस लगा के सेट करेंगे। अब आपको देखिए यहाँ पे इस तरह से रख के स्टिच करना है और यहाँ पे देखिए आपको गैपिंग कितना छोड़ना है। पोटली के गोलाई वाला पार्ट से आपको दो इंच छोड़ के स्टिच करना है, दो इंच में दो सूता कम। और यहाँ पे इसको पलट के सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद से बिल्कुल इसी तरह से आपको दूसरे साइड का भी लटकन तैयार कर लेना है और दोनों साइड का लटकन का लुक आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से ब्लाउज डिजाइन के साथ मैच कर रहा है। अब तीन इंच नीचे की साइड डोरी टक करेंगे और यहाँ पे हमारा डिज़ाइन का फाइनल लुक आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें। पहनने के बाद से देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फिटिंग आई है। इस ब्लाउज का आगे के पल्ले का वीडियो देखना चाहते हैं तो फिर उसका लिंक एंड स्क्रीन मिल जाएगा। आगे के पल्ले में मैं पैडेड ब्लाउज बनाई हूँ, कैसे कप वाला ब्लाउज बनाते हैं, बहुत ही अच्छे फिनिशिंग के साथ मैं बताई तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा, इसका फिनिशिंग देख सकते।